हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त RAJ LODHI। हम insight IAS daily current affair discuss करेंगे और आज है 15 जून और सबसे जो पहली न्यूज़ है वो global alliance to eliminate lymphatic filariasis के बारे में है। तो जो Lymphatic filariasis है ये एक डिसीज़ होती है, है ना। तो जो Lymphatic filariasis है इसको एलिमिनेट करने के लिए जो ग्लोबल अलायंस है इसकी 10वीं मीटिंग होने वाली है और इंडिया इसको होस्ट कर रहा है। इंडिया में भी काफ़ी सारे केसेस मिलते हैं Lymphatic filariasis के, है ना। तो जो ग्लोबल अलायंस है टू एलिमिनेट Lymphatic filariasis इसकी मीटिंग होने वाली है और इंडिया इसकी 10वीं मीटिंग को होस्ट कर रहा है। हम Lymphatic filariasis के बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले इस अलायंस के बारे में बात कर लें कर लेते हैं। तो जो global alliance to eliminate lymphatic filariasis है, जो 72, अ, इंडेमिक कंट्री हैं जहाँ पे Lymphatic filariasis के केसेस देखने को मिलते हैं, तो ये उन सब का अलायंस है जिसमें आपके एनजीओ, प्राइवेट सेक्टर के बंदे, एकेडमिक, इसके बाद जो रिसर्च इंस्टीट्यूट रहते हैं, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसीज रहती हैं, है ना, और W H O global programme, है ना। तो ये सब लोगों का ये अलायंस है जिसमें डब्ल्यू एच ओ का भी ये एक ग्लोबल प्रोग्राम है टू एलिमिनेट Lymphatic filariasis. अब बात कर लेते हैं कि Lymphatic filariasis होता क्या है। हम बात कर रहे थे Lymphatic filariasis की, तो ध्यान रखिएगा जो Lymphatic filariasis है ये वर्ल्ड के 73 कंट्रीज़ में इंडेमिक है और इसमें हमारा इंडिया भी है। इंडिया के कुछ स्टेट्स हैं जो कि Lymphatic filariasis से अफेक्टेड होते हैं, ठीक है। अब जो Lymphatic filariasis है ये लिम्फेटिक सिस्टम में इन्फेक्शन के कारण होता है। लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है? तो जो लिम्फेटिक सिस्टम होता है ये नेटवर्क ऑफ वेसल्स होता है, ठीक है। हमारी बॉडी में आर्टरी होती हैं, वेन्स होते हैं, इसी टाइप से पूरा का पूरा लिम्फेटिक सिस्टम होता है। हमारी बॉडी में एक वेसल्स का नेटवर्क होता है जो हमारी बॉडी में फ्लूइड बैलेंस करने का काम करता है, हमारी बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है और जो भी वेरियस ऑर्गन्स है उनकी हेल्थ को मेंटेन करता है, ब्लड फिल्ट्रेशन का काम करता है, ठीक है। और जो Lymphatic filariasis रहता है वो, अ, लिम्फेटिक सिस्टम में इन्फेक्शन होने के कारण Lymphatic filariasis हो जाता है, ठीक है। अब मुझे इधर से यशवंत मूवी का एक डायलॉग याद आता है, नाना पाटेकर बोलते हैं कि साला एक मच्छर आदमी को बना देता है, समझ गए होंगे आप। तो ध्यान रखिएगा जो Lymphatic filariasis है ये एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है जो कि मॉस्किटो के द्वारा स्प्रेड होता है, ठीक है। यूपीएससी इस टाइप से क्वेश्चन बना सकती है कि जो फाइलेरियासिस है, आ, ठीक है, Lymphatic filariasis है, ये किसके द्वारा होता है? वायरस के द्वारा होता है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है, पैरासाइट के द्वारा होता है। तो ध्यान रखिएगा ये एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है और ह्यूमन बीइंग में ये ट्रांसमिट होता है मॉस्किटो के द्वारा, ठीक है।
जो इन्फेक्शन रहता है तो पैरासाइटिक जो इन्फेक्शन रहता है इसमें थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाते हैं जिनको फाइलेरी बोला जाता है, ठीक है। और जो Lymphatic filariasis इसका मेन कॉज रहता है, इसमें जो पैरासाइट है उसका नाम होता है बाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा एक बात और भी ध्यान रखिएगा, मॉस्किटो और कुछ ब्लैक फ्लाइज रहती हैं जो कि कभी-कभी खेत वगैरह में जाते हैं तो कुछ अदर कीड़े भी काट लेते हैं, जिनमें एक टाइप होता है ब्लैक फ्लाइज, है ना, जो कि वो भी ब्लड को सक करते हैं। तो मॉस्किटो और जो ब्लैक फ्लाइज रहते हैं उनके द्वारा आ, ये इन्फेक्शन स्प्रेड होता है। इधर पे मैं एक बात और भी बताऊं कि ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर रहते हैं ये किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। यूपीएससी इस टाइप से भी क्वेश्चन रखती रहती है कि स्टारफिश किस कैटेगरी में आता है, ऑर्थोपोडा, है ना, आ, समझ रहे हैं आप। तो इस टाइप से आ, जो filariasis है इसके आ, जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं इनको हेलमिंथ ग्रुप में आते हैं, है ना। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, जो बच्चों को चुनूने पड़ जाते हैं, है ना, आ, पेट में बॉम्ब वगैरह हो जाते हैं, तो ये सारी कैटेगरी हेलमिंथ की आ, होती है। इस पर भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है। जो हमारा Lymphatic filariasis है इसमें होता क्या है, कोई भी जो इन्फेक्टेड मॉस्किटो रहता है वो किसी हेल्दी ह्यूमन बीइंग को काटेगा, ठीक है, ये फर्स्ट करके लिखा हुआ है, देखें आप, है ना। तो इसमें ह्यूमन बीइंग को काटेगा और फिर ये जो इन्फेक्ट इन्फेक्शन है ये लिम्फेटिक सिस्टम में पहुंच जाता है और इधर पे ये फाइलरी, मतलब जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है इनको फाइलरी बोलते हैं, है ना, माइक्रो फाइलरी। तो ये डेवलप होते हैं सेकंड स्टेज में और फिर और ज़्यादा बढ़ के ये थर्ड, थर्ड कैटेगरी, थर्ड आ जाती है स्टेज। और ये माइक्रो जो माइक्रो फाइलरी हैं ये लिम्फेटिक सिस्टम को इन्फेक्टेड करके ब्लड में पहुंच जाते हैं, ठीक है। और चौथी कैटेगरी में जब ये ब्लड में आ जाते हैं तो कोई मच्छर इनको फिर से काटता है और कोई पर्टिकुलर जो मॉस्किटो रहता है वो भी इन्फेक्टेड हो जाता है। और फाइव सिक्स सेवन एट, है ना, ये इस तरीके से जो मॉस्किटो है उसकी प्रोबोसिस, प्रोबोसिस मतलब उसकी जो सूंड रहती है, मतलब मच्छर जो जहाँ से काटता है, तो ये उसमें आके जो लार्वा रहता है वो आ जाता है और फिर से कोई और पर्सन को ये इन्फेक्टेड कर देता है। एक बात ध्यान रखिएगा, जो थर्ड स्टेज है, थ्री लिखा है जहाँ पे, इधर पर ही डायग्नोस किया जा सकता है एलिफेंटियासिस को या Lymphatic filariasis को। इससे पहले पता ही नहीं चलता कि बॉडी में हो क्या रहा है, ठीक है। अब बात कर रहे थे हम Lymphatic filariasis की, तो ध्यान रखिएगा इसको एलिफेंटियासिस भी बोलते हैं, इसको हाथी पांव भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि आ, आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर में, इसमें बॉडी में क्रॉनिक स्वेलिंग हो जाती है, परमानेंट स्वेलिंग हो जाती है जो कभी जा नहीं सकती। इसको Lymphatic filariasis क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये लिम्फेटिक सिस्टम में इन्फेक्शन के कारण होता है। ये बहुत ज़्यादा डिवास्टेटिंग इन्फेक्शन होता है और जनरली बच्चों में होता है और फिर ये ताउम्र आपके साथ जुड़ा रहता है। पाँच साल से जो छोटे बच्चे रहते हैं उनमें ये हो जाता है। इसमें जो हमारा लिम्फेटिक सिस्टम रहता है वो अपसेट हो जाता है, मतलब उसकी जो नॉर्मल फ्लूइड रहता है उसका जो बैलेंस रहता है वो डिस्टर्ब हो जाता है, तो इसके कारण हमारी बॉडी में क्रॉनिक स्वेलिंग आ जाती है जो कभी नहीं जाती। और ये जो Lymphatic filariasis है, एलिफेंटियासिस भी बोलते हैं, जैसे हाथी पांव भी बोलते हैं, तो ये एक परमानेंट हो जाता है। इससे जो बॉडी है वो डिस्फिगर हो जाती है और ये कभी समाप्त नहीं होती। इससे आदमी की प्रोडक्टिविटी घट जाती है, उसका स्टिग्मा चला जाता है। एक बात और बोलूँगा कि जो एलिफेंटियासिस है, ये जो जहाँ पे सैनिटेशन की बहुत बेकार कंडीशन है, है ना, वाटर हाइजीन नहीं है, तो ऐसी जगह पे ये इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। और ध्यान रखिएगा, एलिफेंटियासिस या Lymphatic filariasis ये एक सिंगल सिम्टम नहीं है, ये एक सिंड्रोम है। सिम्टम और सिंड्रोम में क्या डिफरेंस होता है? देखिए, सिम्टम कोई एक सिंगल सिम्टम होता है, जैसे आपको हेडेक हो रहा है, ये एक सिम्टम है, लेकिन किसी को एड्स हो रहा है तो AIDS it's it is not a symptom, it is a syndrome. Syndrome मतलब जब आपको बहुत सारी चीज़ें एक साथ होती हैं, that is called syndrome. तो जो Lymphatic filariasis है या एलिफेंटियासिस है, तो ये एक सिंड्रोम होता है। बात करें हम इसके ट्रीटमेंट की, तो ध्यान रखिएगा, जो बच्चों के पेट में वॉर्म हो जाता है उसके लिए हम ट्रीटमेंट के लिए क्या देते हैं। गवर्नमेंट ने स्कीम भी निकाली है, इसमें एक सिंगल टैबलेट दी जाती है बच्चों को आंगनबाड़ी सेंटर पे, और मैंने ये बताया भी था, बताएँ याद आ रहा है नहीं? वो टैब होती है अल्बेंडाजोल, उसका एक सिंगल डोज होता है। तो ध्यान रखिएगा, जो एलिफेंटियासिस है, हाथी पांव है, Lymphatic filariasis है, इसके ट्रीटमेंट के लिए भी एंटी पैरासाइटिक टैबलेट दी जाती हैं, जिनमें अल्बेंडाजोल मोस्ट कॉमन है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगली न्यूज़ north eastern council के बारे में है। तो जो ministry of development of north eastern region है, इसने प्रपोजल भेजा था कि जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं वो जो north eastern council है इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होंगे, और जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, independent charge minister of development of north eastern region है ना, तो वो वाइस चेयरमैन होंगे। तो यूनियन कैबिनेट ने इसका अप्रूवल दे दिया है। कहने का मतलब ये हुआ कि अभी जो north eastern council है इसका एक न्यू अरेंजमेंट हो गया है। बात करें इसके अरेंजमेंट की, तो जो चेयरमैन है, है ना, वो होम मिनिस्टर होगा, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होगा। इसका मतलब जो भी राजनाथ सिंह है अभी तो वो चेयरमैन है, और जब ये चले जाएंगे कोई दूसरे आएंगे तो वो north eastern council के चेयरमैन होंगे। कहने का मतलब ये हुआ कि जो होम मिनिस्टर है वो north eastern council के लिए चेयरमैन होगा। ठीक है, इसके बाद जो minister of development of north eastern region के लिए होगा वो जो एनईसी है अपना north eastern council, उसके लिए वाइस चेयरमैन होगा। इसके अलावा north eastern council में जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ के गवर्नर और सीएम भी इसके मेंबर होते हैं, है ना। होम मिनिस्टर हो गया, minister of development of north eastern region का वो भी हो गया, है ना, और सीएम और गवर्नर हो गए नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के। तो इससे क्या फ़ायदे होने वाले हैं north eastern council के लिए? तो सबसे पहला तो ये है कि इससे ये एक प्लेटफॉर्म बन गया है जिससे इंटर स्टेट के जो भी मुद्दे होंगे अब ये फोरम आराम से डिस्कस करेगी और उन पर सॉल्यूशन निकाले जा सकते हैं। दूसरी बात, जो मुद्दे जोनल काउंसिल डील करती थी जैसे कि ड्रग ट्रैफिकिंग, ठीक है, जो हथियार वगैरह हैं उनकी स्मगलिंग होती है या बाउंड्री के जो भी डिस्प्यूट थे, तो जो north eastern council है अब ये मुद्दे डील करेगी, ठीक है। और तीसरी बात, तीसरी बात ये है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है उसके लिए जो भी पॉलिसी वगैरह बनते हैं तो आ, उसमें अब ये बहुत अच्छे से उनको इम्प्लीमेंट करवाएगी, है ना, और अपने इफेक्टिव मेजर दे सकती है। जो पॉलिसीज़ हैं, जो भी प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट होना है तो उनके बीच में कोऑर्डिनेशन और अच्छे से किया जा सकता है, ठीक है। बात करें यदि north eastern council की, तो एक एक्ट आया था north eastern council act 1971 में, तो उसके थ्रू ये बॉडी बनाई गई थी। North eastern council apex level की बॉडी है और जो हमारा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है आपको पता होगा थोड़ा अंडर डेवलप है, तो वहाँ पर डेवलपमेंट, एक कोऑर्डिनेटेड डेवलपमेंट कराने के लिए जो भी वेरियस स्कीम चल रही हैं, है ना, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन हो, बैलेंस हो, तो इन सारी बातों के लिए ये north eastern council बनाई गई थी। 2002 में 2002 में इसमें अमेंडमेंट किया गया और इसको रीजनल प्लानिंग बॉडी की तरह वर्क करने को बोला गया, इसको मैंडेट दिया गया, ठीक है। तो जो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया है वहाँ पर कोई भी रीजनल प्लान बनाना रहता है, उसको फॉर्मुलेट करना रहता है, तो वहाँ पर जो अपेक्स बॉडी होगी वो आपकी north eastern council होती है, ठीक है। और इसमें सिक्किम भी इंक्लूड है, उसके लिए भी north eastern council जो है वो प्रोजेक्ट को फॉर्मुलेट करती है, ठीक है। तो ये था हमारा north eastern council के बारे में, ध्यान रखिएगा, सिंपल सा है। सबसे पहला तो ये है कि यूनियन होम मिनिस्टर इसका चेयरमैन रहेगा, मिनिस्टर ऑफ जो डोनर है वो वाइस चेयरमैन हो गया, गवर्नर सीएम है ना वहाँ के मेंबर हो गए। और बात मैंने की कि अब ये एक प्लेटफॉर्म हो जाएगा, इंटर स्टेट इसके मैटर डिस्कस कर सकते हैं, जोनल काउंसिल की तरह अब ये वर्क करेगा, ड्रग ट्रैफिकिंग स्मगलिंग इन सबको देख लेगा, और जो भी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए जो अभी पॉलिसी वगैरह रहेंगे उनके इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगली न्यूज़ सांची स्तूपा और फोमिन पगोड़ा के बारे में है। तो इंडियन गवर्नमेंट और जो वियतनामी गवर्नमेंट है इन्होंने मिलके एक एमओयू साइन किया है और जॉइंट पोस्टेज स्टैम्प निकाला है सांची स्तूप और फोमिन पगोड़ा का। अब बात करें यदि सांची स्तूप की, तो जो सांची स्तूप है ये थर्ड सेंचुरी बीसीई में बनाया गया था और फिर इसकी बाउंड्री वॉल है, पहले ये वुडन का था और फिर इसको स्टोन का कन्वर्ट किया गया है ना। तो इसमें जो एडिशनल फीचर है, इसका जो रिस्टोरेशन का जो वर्क है ये डिफरेंट टाइम पीरियड में किया गया, ठीक है। मौर्यन डायनेस्टी का जो रूलर था अशोका, उसने सांची स्तूपा बनवाया था। ये जो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, वहाँ से 46 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट में लोकेटेड है। ध्यान रखिएगा ये बुद्धिस्ट आर्ट एंड आर्किटेक्चर के लिए फेमस है और एक यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है।
ठीक है। और जो वियतनाम का है वो है फोमिन पगोड़ा, तो ये लाई डायनेस्टी के द्वारा इसको बनवाया गया था। बाकी इसके क्या पर्टिकुलर हैं वो बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखते, लेकिन आप सांची स्तूपा के बारे में ध्यान रखिएगा। कुछ और बात करें यदि पगोड़ा की तो ध्यान रखिएगा जो पगोड़ा रहते हैं ये टीयर्ड टावर होते हैं, इनमें कई सारी लेयर होती हैं, ठीक है। और ये इनकी जो ओरिजिन है वो स्तूपा से ही हुई है। ये साउथ एशिया और East Asia, Nepal, China, Japan, Korea, Vietnam, Sri Lanka, तो ऐसी जगह पे आपको ये पगोड़ास देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और मोस्ट कॉमनली ये जो बुद्धिस्ट लोग रहते हैं ना, उनके द्वारा, मतलब बुद्धिस्ट कम्युनिटी इनको फॉलो करती है, पगोड़ास में वर्शिप की जाती है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा पगोड़ास भी प्लेसेस ऑफ वर्शिप होते हैं, है ना। तो सांची स्तूप के बारे में ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अगली न्यूज़ water management index के बारे में है। तो नीति आयोग ने composite water management index launch किया है, ठीक है। बात करें water management index की तो जो वाटर रिसोर्सेज हैं उनके मैनेजमेंट के लिए और जो सूटेबल स्ट्रेटजीज हैं वाटर मैनेजमेंट, वाटर रिसोर्सेज के मैनेजमेंट के लिए, ठीक है, इस इंडेक्स की हेल्प से उनको फॉर्मुलेट कर सकते हैं, उन सूटेबल स्ट्रेटजीज को अपनाया जा सकता है। जो भी सेंट्रल मिनिस्ट्री हैं, डिपार्टमेंट हैं, वो कोई भी जो पॉलिसी है उसको फॉर्मुलेट करते हैं या कोई भी पर्टिकुलर वाटर रिसोर्सेज के मैनेजमेंट के लिए सूटेबल स्ट्रेटजी अपनाते हैं, तो ये इंडेक्स उनको यूज़फुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। इस इंडेक्स के द्वारा जो स्टेट हैं, यूटी हैं, वो ऑप्टिमल वाटर का कैसे यूटिलाइज करना है, वाटर को कैसे रिसाइकिल करना है और जो वाटर रिसोर्सेज का मैनेजमेंट है उसको कैसे एफिशिएंटली करना है, ये सारी उनको जानकारी मिलेगी और वो अवेयर रहेंगे और इस दिशा में बहुत अच्छा काम करेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा water management index NITI Aayog के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसमें इंफॉर्मेशन रहेगी, कोई भी जो स्टेट है, सेंट्रल डिपार्टमेंट हैं, यूटीज़ हैं, तो जो वाटर रिसोर्सेज हैं उनको किस तरीके से मैनेज करना है, वाटर की कैसे सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस अपनाई अपनानी है, वाटर को कैसे ऑप्टिमली यूटिलाइज करना है, कैसे वाटर को रिसाइकल करना है, कोई भी जो पॉलिसी बनाते हैं, कोई भी स्ट्रेटजी बनाई जाती है, तो इस water management index की हेल्प ली जाएगी जो कि नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। चलिए आगे चलते हैं। अगली न्यूज़ Nikkei Asia prize के बारे में है। बात करें Nikkei Asia prize की तो ये 1996 से जो जापान का सबसे बड़ा मीडिया हाउस है निके करके, तो उसके द्वारा दिया जाता है। ये तीन फील्ड में दिया जाता है, regional growth, science technology innovation and culture, ठीक है। इस बार का जो Nikkei Asia prize है, सोशल रिफॉर्मर और जो सुलभ इंटरनेशनल के फाउंडर हैं बिंदेश्वर पाठक, उनको दिया गया, ठीक है। ऐसा कोई भी बंदा, ऐसा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो कि लार्ज नंबर पे है ना, लोगों की भलाई के लिए काम करता है, तो उनको ये अवार्ड दिया जाता है। और इससे पहले भी हमारी कंट्री के हमारे मनमोहन सिंह साहब और चेयरमैन नारायण मूर्ति को भी ये अवार्ड दिया जा चुका है। तो ध्यान रखिएगा, Nikkei Asia prize जापान का ये एक प्राइज़ है, ठीक है, और ऐसे लोगों को दिया जाता है, ठीक है, जो लिप्स ऑफ पीपल को सही करने के लिए, भलाई के लिए काम करते हैं, ठीक है। और जो इस बार का अवार्ड है वो बिंदेश्वर पाठक को दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डिस्कशन। चलिए शुरू से देख लेते हैं आज हमने क्या-क्या डिस्कस किया। हमने बात करी थी इंडिया और वियतनाम के बीच में एमओयू साइन हुआ है और इन्होंने एक जॉइंट पोस्टल स्टाम्प निकाला हुआ है जिसमें सांची स्तूप और फोमिन पगोड़ा है। हमने सांची स्तूप के बारे में बताया था कि थर्ड सेंचुरी बीसी में जो मौर्यन डायनेस्टी का रूलर था अशोका, उसने ये बनवाया था और मैंने बोला था कि ये बुद्धिस्ट आर्ट एंड कल्चर के लिए फेमस है और यूनेस्को की एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ठीक है। फिर इसके बाद हमने north eastern council के बारे में डिस्कस किया था जिसमें मैंने बताया था कि जो आपका होम मिनिस्टर है वो अब इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन रहेंगे और जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है वो वाइस चेयरमैन रहेगा और जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं उनके गवर्नर और सीएम भी इसके मेंबर रहेंगे। और बाकी ये है कि जो इंटर स्टेट के मैटर्स रहते हैं, है ना, और कोई भी जो पॉलिसी वगैरह रहेंगी तो भाई ये उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। और अब ये जोनल काउंसिल के जो काम होते हैं ड्रग स्मगलिंग वगैरह, तो ये उसको भी देखेगा, है ना। और मैंने बोला था जो north eastern council है ये एक एक्ट के माध्यम से बना था 1971 में, अपेक्स लेवल की बॉडी होती है नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट है उनके डेवलपमेंट डेवलपमेंट के लिए, और ये रीजनल प्लानिंग बॉडी की तरह भी काम करती है। हमने global alliance to eliminate lymphatic filariasis के बारे में बात की। हमने Lymphatic filariasis काफ़ी डिटेल से देखा। हमने बताया था कि ये आ, एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है और जो मॉस्किटो हैं उनके द्वारा स्प्रेड हो जाता है, है ना। इसके बाद हमने water management index भी देखा। Water management index मैंने बताया कि जो नीति आयोग है उसने लॉन्च किया है और ये जो इंडेक्स है जो वाटर सस्टेनेबल वाटर की जो प्रैक्टिसेस हैं, वाटर रिसोर्सेज को कैसे मैनेज करना है, है ना, आ, कैसी आ, जो वेरियस स्टेट और डिपार्टमेंट हैं वो वाटर के मैनेजमेंट के लिए जो भी पॉलिसी बनाएंगे उसके लिए जो water management index है इसका यूज़ किया जाएगा। और हमने Nikkei Asia prize के बारे में बात की। मैंने बताया था कि जो जापानी गवर्नमेंट है वो Nikkei Asia prize देती है और मैंने बताया था कि ये 1996 से ये प्रोग्राम चला आ रहा है, तीन फील्ड में दिया जाता है आपका रीजनल ग्रोथ, साइंस टेक और इनोवेशन कल्चर में, है ना। और जो इस बार का जो Nikkei Asia prize है ये बिंदेश्वर पाठक को दिया है क्योंकि ये सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक हैं, है ना। तो इन्होंने लार्ज जो पब्लिक को लार्ज नंबर पब्लिक को कवर करने के लिए इन्होंने अच्छा इनिशिएटिव लिया था। और जो निकई एशिया अवार्ड है इससे पहले हमारे पीएम मनमोहन सिंह और नारायण मूर्ति को भी दिया जा चुका है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डिस्कशन और फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you very much.